Dear student, <clears throat> today our topic is about Polo the King of Games, Class 8 subject English, topic about grammar work. बच्चों आज हम polo the king of games का ग्रामर वर्क करेंगे। क्या करेंगे? ग्रामर वर्क करेंगे। तो बच्चों ये कह रहा है following is a dialogue between Arman and Saila. Arman और साइला कुछ आपस में डिस्कस कर रहे हैं। Some of the dialogue in brief paragraph. ये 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 जो भी चीज़ें हैं इनको उठाकर एक पैराग्राफ में लिखना है। क्या लिखना है? पैराग्राफ बनाना है आपको, ठीक है ना। ये अलग अलग दिए तो आपको उठाकर एक पैराग्राफ बनाना है। तो पैराग्राफ किस तरह से है? अरमान कह रहा है polo is called the king of games. Arman कह रहा है साइला को कि polo is called the king. Arman पूछ रहा है साइला से कि इसे बादशाहों का खेल क्यों कहा जाता है? साइला कहती है वाई। अरमान कहता है because in its early history it was played only by kings. यानी कि पहले ज़माने में इसे सिर्फ बादशाह ही खेलते थे, बादशाह ही खेलते थे। It organised in Central Asia, यानी कि ये जो खेल है ये सेंट्रल एशिया यानी कि एशिया के दरमियान से शुरू हुआ। सैला कहती है what is it like, इसे कैसे खेला जाता है? अरमान कह रहा है it is like hockey in horse back, यानी कि इसे घोड़े की पीठ पर बैठकर हॉकी की तरह खेला जाता है। सैला that funny, कितना अच्छा है। अरमान कह रहा है two team with six players, दो खिलाड़ी और छः प्लेयर्स हैं। Each try to score goals, दोनों एक एक गोल करना चाहते हैं। अगेंस्ट का ईच अदर, एक दूसरे के के दरमियान। The player are in horse back and strike on the ball with the mallet, यानी कि वो घोड़े की पीठ पर बैठते हैं, हाथ में छड़ी होती है और उससे मारते हैं। सैला कहती है what are the rules, ये इसके क्या रूल्स हैं? अरमान कहता है the game is divided into half of the team scoring nine goals wins, यानी कि इसमें से जो भी टीम पहले नौ गोल करेगी, इसमें से जो भी टीम पहले नौ गोल करेगी वो जीत जाएगी। सैला कहती है it is dangerous, क्या ये ख़तरनाक है? अरमान कहता है ऑफ कोर्स हाँ, ये तो बिल्कुल सच है, ये खेल तो ख़तरनाक भी है। The piece of game, ये जो गेम है, बिसाइड दी हॉर्सेस, घोड़ों की पीठ पर बैठकर, and the mallets make and in exhaustion dangerous, तो जब ये घोड़े की पीठ पर बैठते हैं तो उसे ये और भी ज़्यादा डेंजरस हो जाती है, इसे ये और भी ज़्यादा डेंजरस हो जाती है। तो अब बच्चों आगे है इन दी फॉलोइंग सेंटेंस, ये जो नीचे सेंटेंस दिए हैं, the underlined words जो हैं, नीचे कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इनमें से कुछ वर्ड अंडरलाइन किए गए। प्यारे बच्चों आप ये समझिए कि ये जो नीचे एक दो तीन चार पाँच छः वर्ड दिए गए हैं, ये जो अंडरलाइन वर्ड हैं ये प्रीपोजिशन है। क्या है? प्रीपोजिशन है। यानी कि the boy जो लड़का है is in the car, ये गाड़ी में है। किसमें है? इसमें जो इन है वो प्रीपोजिशन है।
हो गया एक। और दूसरा कह रहा है I join this office in 2000, यानी कि मैं इस ऑफिस के अंदर 2008 से काम कर रहा हूँ, 2008 से काम कर रहा हूँ। तीसरा कह रहा है somebody is at the door, कोई आदमी हमारे दरवाजे पे खड़ा है, कोई आदमी हमारे दरवाजे पे खड़ा है। चौथा कह रहा है काउ फीड्स ऑन ग्रास, यानी कि गाय घास खाती है। पांचवा कह रहा है इसमें जो ऑन है वो प्रीपोजिशन है और समबडी इज एट जो है वो प्रीपोजिशन है। तो the murderer was brought dash dash to the court, to यानी कि जो अंडरलाइन टू किया है ये प्रीपोजिशन है। क्या है बच्चों? ये प्रीपोजिशन है। सिक्स कह रहा है ही जम्पड इनटू दी रिवर, यानी कि वो उछला और दरिया में उसने छलांग लगा दी। इसमें इनटू जो है वो प्रीपोजिशन है, इनटू जो है वो क्या है? प्रीपोजिशन है। अब आगे कह रहा है now in the following sentence, नीचे को जुमले हैं, यूज दी करेक्ट प्रीपोजिशन, इनमें सही प्रीपोजिशन डालना है ओवर दी गिवन पॉइंट, जैसे ऊपर दिया गया है। ये पहले कह रहा है द बॉय जम्पट, लड़का उछला, द बॉय जम्पट लड़का उछला, dash dash the fencing quickly, dash dash the fencing quickly, यानी कि फेंसिंग से लड़का उछला। तो इसे में हम क्या कर, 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 करेंगे बेटा, अक्रॉस करेंगे या ओवर करेंगे? तो हम लिखेंगे द बॉय जम्पर, लड़का उछला, over the fence quickly, over ऊपर से, ओवर ऊपर से। दूसरा कह रहा है my colleagues stoods, my colleagues stoods, मेरे जो नज़दीकी है, माई कोलीग्स मेरे जो रिश्तेदार हैं, स्टूड खड़े हैं, dash dash me in my hours and griefs, with आएगा या बाल, यानी कि वो जो मेरे साथ खड़े हैं वो दुख दर्द में सब कुछ मेरे साथ खड़े हैं, विद है या वाई है, ये कह रहा है। तो हम इसमें लिखेंगे माई कोलीग्स जो है, ये कह रहा है जो माई कोलीग्स स्टोर, जो मेरे जो कोलीग्स हैं वो खड़े हैं, डैश डैश, इसमें हम कहेंगे बाई मी मेरे साथ, बाई मी मेरे साथ। चौथा कह रहा है, थर्ड है ए डॉग फेल, एक कुत्ता, एक कुत्ता फेल यानी कि गिर गया, डैश डैश ए डिच, खड्डे में या किसी में, इन आएगा ये इन टू द आएगा, ये इसमें क्या कह रहा है, इसमें इन आएगा ये इन टू द आएगा, इसमें आएगा into the a ditch, into a ditch. पांचवा कह रहा है we go to bed dash dash eleven P M, हम बेड पर जाते हैं इलेवन पी एम, एट जाते हैं या इन जाते हैं, ये तो सबको पता होता है। We go to bed at eleven P M, हम ग्यारह बजे चले गए, हम ग्यारह बजे चले गए। तो बच्चों जब हम ग्यारह बजे चले गए किसके लिए? सोने के लिए। किसके लिए चले गए? सोने के लिए। तो ये जो मैंने ग्रामर बताया है, आप इसको क्या काम करेंगे, आप इसको क्या काम करेंगे कि उठाकर अपनी कॉपीज पे लिखेंगे और नेक्स्ट हम अगला क्वेश्चन कल से शुरू करेंगे। ठीक है बच्चों।